देश में अलग-अलग मोर्चों पर लोगों को महँगाई के जटके लग रही हैं सरकारी ओयल क्मार्किटिंग कंपनियों ने आसे घरेलू गैस कनेक्शन लेना महँगा कर दिया है नया घरेलू रसोय कनेक्शन लेने के लिए आज से आपको ज्यादा पैसे खर्च करने होंगे क्योंकि नए घरेलू LPG कनेक्शन के सिक्योरिटी डिपॉजिट की दरों में इसाफा कर दिया गया है नए दरे आज से लागू हो गई है कंज्यूमर्स को अब हर कनेक्शन के लिए 1450 रुपई की जगा 2200 रुपई सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा करना होगा यानि सीधे सीधे हर नए गैस कनेक्शन के लिए जमादरों में 750 रुपई का इजाफा हो गया है महीं गैस रेगुलेटर की कीमत भी 150 रुपई से बढ़कर 250 रुपई हो गई है पाइप के लिए अलग से 500 रुपई और पासबुक के लिए 25 रुपई देने होंगे अगर कोई व्यक्ति नए गैस कनेक्शन के साथ दो नए सिलेंडर लेता है तो उसे 4400 रुपई देने होंगे इंडियन ओयल, बीपी सील और एचपी सील ने बताया कि 5 किलोग्राम के सिलेंडर की सिक्योरिटी डिपॉजित भी अब 800 रुपई की जगा 1150 रुपई कर दी गई है इसके पाइप और पास्बुक के लिए नए नियमों के तहट क्रमशे 150 और 25 रुपई खर्च करने होंगे वहीं प्रिधार मंतरी उजवला योजना वाले ग्रहकों ने अपने करेक्शन पर सिलेंडर को डबल किया यानि दूसरा सिलेंडर लिया तो उन्हें बड़ी हुई सिक्योरिटी राशी देने होंगी रागों को नए करेक्शन में लगने वाले रेगुलेटर के लिए अब 150 रुपई की जगा 250 रुपई खर्च करने होंगे